सो गाइस, जो अभ्यर्थी उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से वन आरक्षी के नए पदों का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए एक बड़ी खबर है। स्वागत है, अभिनंदन है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो प्रतीक्षा सूची पर चल रही प्रक्रिया में भेजा अध्याचन, वन आरक्षी प्रतीक्षा सूची मामले में वन महकमे की भूमिका पर भी बड़े सवाल उठ रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि बहुत दिनों से चर्चाओं का बाजार गर्म है कि 800 से अधिक पदों पर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से वन आरक्षी के पदों पर जो है भर्तियां निकलने वाली हैं। कभी वेटिंग को लेकर मामला तूल पकड़ता है, कभी अध्याचन वापस जाता है। अब जो है बड़ा सवाल यह है कि जब पहले से ही वेटिंग की प्रक्रिया गतिमान थी तो उसमें आपने नए अध्याचन कैसे आयोग को भेज दिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वन आरक्षी सूची के मामले में वन मुख्यालय की भूमिका पर बड़े सवाल उठ रहे हैं। इस साल जनवरी में वन आरक्षी भर्ती का परिणाम जारी होने के बाद प्रतीक्षा सूची को लेकर लोक सेवा आयोग के माध्यम से प्रक्रिया चल रही थी। इसी बीच वन मुख्यालय के मुख्य वन संरक्षक मानव संसाधन कार्मिक ने जो है वन आरक्षी पदों पर नए अध्याचन जो है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेज दिए, जबकि उत्तराखंड प्रतीक्षा सूची नियमावली 2023 में नया अध्याचन भेजने के बाद ही प्रतीक्षा सूची मान ही नहीं रह जाती है। तो आप सोचिए कि किस तरह से पूरा का पूरा खेल यहाँ पर चल रहा है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की ओर से जनवरी में आठ सौ बानवे पदों के लिए जो है ये भर्ती निकाली गई थी। इसका फाइनल रिजल्ट जारी हुआ था मतलब जनवरी में। उसके बाद वेटिंग लिस्ट को लेकर लगातार अभ्यर्थी जो है मांग कर रहे हैं, चाहे वो तमाम चीज़ें हों, चाहे अलग-अलग संगठनों के माध्यम से हों, चाहे वन मंत्री से भी मुलाकात की, धरना भी दिया, लेकिन इस पर जो है बड़ा सवाल उठता है। अब जो है आयोग ने वन महकमे को पत्र भेजा है। उन्होंने कहा है कि आयोग कार्यालय ने आठ सौ बानवे अभ्यर्थियों की चयन संसूची 23 जनवरी को भेज दी थी। उक्त सूची के साथ प्रतीक्षा सूची के लिए शारीरिक अर्हता एवं शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए सूची निर्गत का उल्लेख भी कर दिया था। तो अब और थोड़ा सा लेट हो गया है, यानी कि जो अभ्यर्थी नए पदों के लिए जो इंतज़ार कर रहे थे उनका इंतज़ार और लंबा होता हुआ नज़र आ रहा है। तो सरकारी सिस्टम जो है उत्तराखंड का किस तरह से बेरोजगार अभ्यर्थियों के लिए हर समय अड़ंगा बनता है, उसकी बानगी एक और आप ये समझ आपके सामने प्रस्तुत है। बाकी आपकी क्या राय है इस खबर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद।